नमस्ते, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही क्विक हेल्दी प्रसाद की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस प्रसाद को आप अक्सर पूजा पंडालों में पाते होंगे और ग्रहण करते होंगे। फटाफट से बन जाती है ये रेसिपी और सुपर टेस्टी लगती है। और जब त्यौहार होते हैं, हमें बहुत सारे naivedyam बनाने होते तो ये भी एक उसमें फटाफट से बनने वाली प्रसाद की रेसिपी है। ट्राई कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ मैंने एक पैन ले लिया है और इसे हल्का गर्म कर लिया है और यहाँ घी ऐड कर रही हूँ। प्रसाद बना रहे हैं ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा घी से, तो घी ही ऐड कीजिएगा। चलिए घी हल्के लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें गर्म कर लेना है और जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, यहाँ मैं ना 10 से 12 काजू जिसे बीच से स्लिट किया हुआ है वो ऐड कर रही हूँ। और यहाँ आप अपने पसंद के सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। मेरे पास जो अभी भी किचन में अवेलेबल है वो मैं ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने सबसे पहले काजू ऐड कर लिया है, फिर मूंगफली के दाने ऐड कर रही हूँ। ये भी ना प्रसाद में बहुत अच्छा टेस्ट करता है और मोस्टली हम प्रसाद में मूंगफली चढ़ाते ही हैं, यूज़ करते ही हैं। इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। घी में रोस्ट करने से ना बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और थोड़े से मैंने यहाँ पे किशमिश भी ऐड कर लिया है। आप चाहें तो बादाम और पिस्ता ये सब भी ऐड कर सकते हैं, चिरौंजी भी। और यहाँ मैंने एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल के दाने ऐड किए हैं और ये खसखस ऐड किया है। आप चाहें ना तो वो काले वाले जो तिल आते हैं उन्हें भी ऐड कीजिएगा, वो भी बहुत अच्छा लुक ऐड करते हैं और टेस्ट भी। इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम पे हमको कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेना है जिससे कि इनका कच्चापन निकल जाए। और यहाँ मैंने एक कप ये फ्रेश कोकोनट है, नारियल, उसे ग्रेट करके ऐड कर रही हूँ और इसे भी इन्हीं के साथ मैं रोस्ट कर रही हूँ घी में, जिससे कि ना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ना नारियल किया जब घी में भूनते ना तो बहुत मज़ेदार टेस्ट आएगा, इसलिए इन्हें भी हल्के कुछ सेकंड्स के लिए बाकी ड्राई फ्रूट्स के साथ भून लेना है। और इस वक्त ना बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है। भूनने पर ध्यान देना है कि लो टू मीडियम फ्लेम पे करेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे। बस जैसे ही नारियल पे हल्का कलर आएगा इसे हम फ्लेम से निकाल लेंगे। तो मैंने फ्लेम ऑफ कर लिया है और इसे हमें फटाफट से एक प्लेट में निकाल लेना है। <coughs> सॉरी। और यहाँ मैंने फिर से एक पैन में थोड़े से घी ऐड कर लिया है और घी को वापस हल्का लो फ्लेम पे गर्म कर लेना है।
जैसे ही घी गर्म होगी ना, मैं यहाँ पे पोहा ऐड कर रही हूँ। ये एक कप पोहा है जिसे मैंने अच्छे से छान लिया है। पोहा को छानना बहुत ज़रूरी है और जो डस्ट होते हैं ना उन्हें निकालना बहुत ज़रूरी है, वरना कड़वा लगेगा। आप हो सके यहाँ पे ना तो एकदम बारीक वाले जो पोहे आते हैं वो इस्तेमाल कीजिएगा, या फिर वो बासमती खुशबू वाले जो पोहे आते हैं ना वो इस्तेमाल कीजिएगा, तो भोग और भी मज़ेदार और टेस्टी बनेगा। तो यहाँ हमें मोस्टली तीन से चार मिनट इस पोहे को ना घी के साथ भूनना है, जिससे कि इसमें मौजूद जो मॉइस्चर है वो निकल जाए और ये पोहे हल्के से क्रिस्पी हो जाए। ऐसा करने से क्या होगा ना कि जब हम इसे खाएंगे ना तो ये दांतों के बीच चिपकेगी नहीं। बस यही करना है हमें यहाँ पे। तो इन्हें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। ये देखिए हल्की क्रिस्प हो गई है, पर मुझे लगता है कुछ सेकंड्स और इन्हें फ्राई कर लेना चाहिए। तो मैं इसे कुछ सेकंड्स के लिए और फ्राई कर ले रही हूँ और बस दो से तीन मिनट में ये पोहे क्रिस्पी हो जाएंगे। और घी के साथ भुनने पे ना इनकी बहुत प्यारी खुशबू आती है। फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है मैंने और यहाँ पे मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग एक कप ही मैंने यहाँ पे जैगरी पाउडर ऐड किया है और ये इलायची को क्रश करके मैंने ऐड किया है। आप चाहे तो सौंफ ऐड सक, कर सकते हैं, कुछ पिंच जायफल के भी ऐड कर सकते हैं। और फ्लेम ऑफ करने के बाद फटाफट से मिक्स करना है और तुरंत ही इसे हमें निकाल लेना है। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ इसी प्लेट में जिस पे हमने नारियल निकाला था उसी में मैंने निकाल लिया है। और इसे हल्के हाथों से सभी चीज़ों को ना हल्का हाथों से मिक्स कीजिएगा और हमारा ये भोग बन के तैयार है। और कितना यम दिख रहा है ना, और इसे शुगर फ्री है तो ये बहुत ही हेल्दी भी है। और इसे हम अक्सर पूजा पंडालों में मिलता ही रहता है ना, जब भी आप जाओ हाथ में दे देते हैं। तो बस उसी को ये याद करते हुए मैंने बनाया है। चलिए ये सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब चलिए इसे हम डिश आउट भी कर लेंगे और इसमें आप अपने पसंद के और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कीजिएगा और मज़ेदार आने लगेगा। तो चलिए इसे अब हम डिश आउट कर लेते हैं। आप ये वीडियो किस सिटी, किस शहर से, किस कंट्री से, कहाँ से देख रहे हैं, मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करना ज़रूर। और ये भी बताइएगा कि आप ये, आपने ये भोग बनाया तो कैसा लगा। एक प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और ये चलिए मैंने इसे डिश आउट कर लिया है। आप अब चाहें ना तो यहाँ फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसे केला है ना उसके पतले पतले स्लाइसेस आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं।
<coughs> सॉरी, एप्पल हो ना तो एप्पल को भी आप फाइनली चॉप करके ऐड कीजिएगा। मैं यहाँ पाइनएप्पल अनानास के थोड़े से टुकड़े ऐड कर रही हूँ। और कोई भी भोग ना मिश्री के बिना अधूरा सा लगता है, तो मैंने थोड़े से मिश्री भी ऐड कर लिया है। और इसमें कलर ऐड करने के लिए मैंने अनार के थोड़े से दाने भी ऐड कर लिया है। देखिए कितना मज़ेदार और सुपर टेस्टी हमारा भोग बन के तैयार है। आप भी बनाइएगा, अपने देवता को अर्पण कीजिएगा, इंजॉय कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो, रेसिपी अच्छी लगी हो, मेरा एफर्ट्स अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चैनल पे नहीं हुआ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, जिससे नए वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thank you for watching, keep on supporting, love you all my friends, bye bye, bye bye, bye bye.